हिंदू धर्म में गाय का बहुत ही महत्व है। आमतौर पर गाय को माता कहा जाता है और ज़्यादातर जगहों पर गाय की पूजा भी की जाती है। लेकिन दोस्तों, आपने देखा होगा कि हमारे धर्म में गाय को रोटी खिलाने का बहुत ही अधिक महत्व है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि गाय को रोटी क्यों खिलाई जाती है? यदि नहीं तो हमारे साथ वीडियो में अंत तक अवश्य बने रहिए। नमस्कार और स्वागत है आप सभी का एक बार फिर हमारे चैनल the Daivik Guru पर। दोस्तों, धार्मिक मान्यताओं के अनुसार ऐसा माना जाता है कि गाय ही एक ऐसा पशु है जिसमें 33 करोड़ देवी देवताओं का वास होता है। गाय को रोटी खिलाने का अर्थ यह है कि आप 33 करोड़ देवी देवताओं की सेवा कर रहे हैं। इसके अलावा यहाँ पर और भी कई सारे लाभ आपको देखने को मिलते हैं जब आप गाय को रोटी खिलाते हैं। तो आइए दोस्तों, जानते हैं ऐसे ही कुछ धार्मिक दृष्टिकोण से देखे गए लाभ के बारे में। दोस्तों, ऐसा माना जाता है कि जो लोग गाय को रोटी खिलाते हैं उनको पीढ़ी दर पीढ़ी उन्नति मिलती जाती है या वे विकास करते हैं, जिसका अर्थ यह होता है कि उनके पास सभी प्रकार के सुख और सुविधाएं होते हैं। यदि आप भी उन्नति करना चाहते हैं, आपकी तरक्की नहीं हो रही है, तो आपको गाय को रोटी अवश्य खिलानी चाहिए। दोस्तों, गाय को रोटी खिलाने का एक और फायदा है, वह यह है कि बिगड़ा काम बनाने का यह कार्य करती है। यदि किसी व्यक्ति का कोई कार्य सिद्ध नहीं हो रहा हो, आप काफी जतन कर चुके हो, लेकिन आपको सफलता ना मिल पा रही हो, तो गाय को गुड़ के साथ रोटी खिलानी चाहिए। इससे आपके सभी बिगड़े काम सही होने लगते हैं। गाय को गुड़ के साथ रोटी खिलाने से हर क्षेत्र के अंदर आपको सफलता मिलती है। यदि आपको किसी कार्य के अंदर सफलता चाहिए तो रोजाना गाय को आपको रोटी खिलाना चाहिए। यह एक तरह से काफी अच्छा कार्य माना जाता है। दोस्तों, कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो पुण्य अर्जित करना चाहते हैं। तो दोस्तों, गाय को रोटी खिलाने का एक फायदा यह भी है, यह सभी प्रकार के लाभ और पुण्य आपको प्राप्त कराता है। बहुत से लोग पुण्य कमाने के इच्छुक होते हैं। इस प्रकार के लोगों को गाय को रोटी खिलाना चाहिए और गौ का दान करना चाहिए। यह सबसे बड़ा दान माना गया है।
दोस्तों, आजकल हर व्यक्ति कोई न कोई बड़ी इच्छा रखता है और काफ़ी कोशिशों के बाद भी वह पूरी नहीं हो पाती है। इसलिए जो व्यक्ति चाहता है कि उसकी कामनाएं पूरी हो तो उस व्यक्ति को गाय को रोटी देना शुरू कर देना चाहिए। गाय माता इच्छा पूरी करने में आपकी मदद करती हैं और ऐसा करने से जल्दी आपकी इच्छा पूर्ण हो जाती है। दोस्तों, यदि आपके ग्रह खराब चल रहे हो और आपको किसी ने बताया है तो इसका अर्थ यह है कि आपको गाय को रोटी देने की आवश्यकता है। यदि आप गाय को रोटी खिलाएंगे तो आपके ग्रह शुभ फल देने लग जाएंगे। बहुत से लोग अपने ग्रहों को अनुकूल करने के लिए गाय माता को रोटी देते हैं। यदि आपको पता नहीं है कि आपके ग्रह आपके ऊपर अनुकूल या प्रतिकूल प्रभाव दे रहे हैं तो आपको चाहिए कि आप किसी पंडित एवं ब्राह्मण से इसके बारे में जानकारी प्राप्त करें, अन्यथा आप ऐसे ही गाय माता को रोटी देना प्रारंभ कर सकते हैं। इसके कोई भी हानिकारक प्रभाव नहीं होते हैं। दोस्तों, जो लोग मानसिक रूप से परेशान रहते हैं, जिनका मन अशांत रहता है, ऐसे लोगों को भी गाय माता को रोटी अवश्य ही देनी चाहिए। यह आपकी नकारात्मक ऊर्जा को दूर करता है और सकारात्मक ऊर्जा को बढ़ाने का कार्य भी करता है। यदि आप अपने मन को शांत करना चाहते हैं और उस शांति का आनंद लेना चाहते हैं तो आपको भी गाय माता को रोटी अवश्य देनी चाहिए। दोस्तों, जैसा कि हमने आपको पूर्व में ही बताया कि गाय माता के अंदर 33 करोड़ देवी देवताओं का निवास होता है। ऐसी स्थिति में हम गाय माता को रोटी खिलाते हैं तो उन सभी देवी देवताओं का आशीर्वाद भी हमें प्राप्त होता है, जो कि आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा पुण्य को लाने का या अथवा अथवा पुण्य को अर्जित करने का कार्य करता है। तो यदि आप सभी देवी देवताओं की प्रसन्नता चाहते हैं तब भी आपको गाय माता को रोटी अवश्य देनी चाहिए। दोस्तों, गाय माता को रोटी खिलाने का एक लाभ यह भी होता है, यह हमारे पितृदोष को नष्ट करने का अथवा दूर करने का कार्य करता है। पितृदोष का अर्थ उन लोगों से है जो कि परलोक सिधार चुके हैं या फिर वह नीच योनियों के अंदर चले गए हैं और वहां पर वे बहुत दुखी हैं। एक तरह से प्रेत ही पितृदोष पैदा करते हैं, तो गाय माता को रोटी देने से भी उनको शांति मिलती है।
तो दोस्तों, अभी तक आपने जाना कि क्या-क्या लाभ होते हैं गाय माता को रोटी खिलाने के। लेकिन दोस्तों, गाय माता को रोटी खिलाने के कुछ नियम भी होते हैं जो हम सभी को पालन अवश्य करने चाहिए। तो दोस्तों, गाय माता को कभी भी बासी रोटी नहीं खिलानी चाहिए। ऐसा करने से घर के अंदर संकट और गरीबी आ जाती है। आजकल घरों के अंदर यह देखा जाता है कि गाय माता के लिए रोटी रख दी जाती है, लेकिन कुछ दिनों के बाद उन्हें वह रोटी खिलाई जाती है। यदि आप भी ऐसा करते हैं तो आपकी कोई भी समस्या का समाधान नहीं होगा। और गाय माता जब बैठी हो तभी रोटी उन्हें खिलाना चाहिए। हालांकि जब गाय माता खड़ी हो तब भी आप उन्हें रोटी खिला सकते हैं। दोस्तों, इसी प्रकार गाय माता को सुबह-सुबह रोटी खिलाना चाहिए, शाम को उन्हें रोटी नहीं खिलाना चाहिए, जो कि अच्छा बिल्कुल भी नहीं माना जाता है। तो दोस्तों, जिस तरीके से आपको गाय माता को रोटी खिलाना बताया गया है, आपको उसी तरह से उन्हें रोटी खिलानी चाहिए। इसी से दोस्तों आपकी सभी मनोकामनाएं भी पूर्ण होती हैं। तो दोस्तों, आशा करते हैं कि आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया होगा। ऐसे ही और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल the Daivik Guru को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। वीडियो में आप सभी अंत तक जुड़े रहे, उसके लिए आप सभी का धन्यवाद।